का यूज कैसे करते हैं इसके अंदर हम क्या करते हैं ट्विट पर क्लिक करते हैं ट्विट के बाद हमें आ रहे बास ऑप्चन आता है कि हमें अगर कुछ ट्विट करना है या कुछ हम अपने हैस्टक को यह पर क्रेट कर सकते हैं यूज कर सकते हैं लोग क्या करते हैं मैं आप आपको दिखाता हूँ आज तक के अंदर, इन्होंने दिखा है hash RSS की सक्रियता पर अखिलेश ने उठाई सवाल, तो इस तरीके hash RSS इसका मतलब जाता है, इसने hashtag यूज़ किया हुआ है, अब इसके अंदर ये show करता है, कि ये hashtag कितनी बारी use हुआ है, सारा top show करेगा, तो ये आप खुद से अपनी hashtag को create कर सकते हैं, और उसे ये फाइदा होता है, आपको ये तुरूंट जैसे उपर search में आपर show करता है, search के अंदर ये तुरूंट दिखा देता है, कितने लोग उन उसको use किया है, कितने लोग उसको देख रहे है, जैसे यहाँ पर आपको ये भ बढ़ जाते हैं, तो as पर जो suggestion है, जो मेरा जो opinion है, मैं ये opinion देता हूँ आपको, कि एक post के अंदर 2 से 1 से 2, उससे यादा आप इसके अंदर tweet में hashtag को use न करें, जैसे मैं आप एक example लिख रहा हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ, example के पौर के, मैंने एक example, example को मैंने लिख दिया, और मैंने आप यूज कर दिया, hash, hashtag लगा दिया, इस तरीका से आपर space देखें आपर, दो करके आप यहाँ पर, एक मैंने लिख गया है, पर increase Twitter follower, एक और आप लिख कर आप यहाँ आपर tweet कर सकते हैं, और tweet करते हैं, आपके यह page पर नीचे यहाँ पर post हो जागा, जैसे आप जीन उसका आप जेक सकते हैं, hash America, hash USA, at mohw, mohfw, इंडिया, hash G, जानकारी, on Corona, hash lockdown, stay home, तो इस तरीका से आप यूज कर सकते हैं, बट मेरा जो opinion है, दो, एक से दो बहुत हैं, दो आप यूज कीजिए, आपके chances ज्यादा हैं, आपके tweets को लोग पढ़ेंगे, comment भी कर सकते हैं, retweet भी कर सकते हैं, reply भी कर सकते हैं, all depends कि आपे tweet क कितनी अपने अच्छे comments अपने पोस्ट केवा, कितनी information अपके अच्छी हैं, relevant हैं दोगों के लिए,